कश्मीर में चुनाव का रिजल्ट आने के बाद अचानक से ये क्यों कहा जा रहा है पाकिस्तान के एक्सपर्ट के द्वारा कि कश्मीर तो हाथ से गया, कश्मीर को भूल जाओ। जानेंगे आखिरकार चुनाव रिजल्ट से ऐसा उनको क्या समझ में आया है। तो वहीं दूसरी तरफ 27 साल में पहली बार ऐसा हुआ, चाइना के यहाँ तो खलबली मच गई है। 10 दिन से जो ये चने की झाड़ पर चढ़े जा रहे थे चढ़े जा रहे थे, इस कदर गिरेंगे ये समझ में नहीं आया था। हालांकि इन सब के बीच में भारत ने क्यों कहा है, दुनिया चाहे जो कुछ कहती है कहने दो, लेकिन हम कुछ अलग ही कर दिखाएंगे। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कश्मीर में जो चुनाव हो रहे थे, हमने आपको पहले भी बताया है कि दुनिया भर की नजरें इस चुनाव पर थी कि इस चुनाव का असर क्या होता है। Jammu कश्मीर की 90 सदस्यों वाली विधानसभा के लिए हुए चुनाव के नतीजे मंगलवार को घोषित हुए। चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने 90 में से 42 पर जीत दर्ज की, वहीं उसकी सहयोगी कांग्रेस के खाते में 6 सीटें गई। बीजेपी ने जम्मू रीजन की 29 सीटों पर जीत दर्ज की। पीडीपी और दूसरे पार्टियों का कोई खास प्रभाव नहीं रहा। इसी बीच सैयद शब्बर जैदी, इन्होंने एक ट्वीट किया है, स्क्रीन पर इस ट्वीट को देख सकते हैं, जिसमें इन्होंने कहा कि कल पाकिस्तान ने कश्मीर हमेशा के लिए खो दिया। कश्मीरियों ने भले ही बीजेपी को वोट न किया हो, लेकिन इन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस के शेख अब्दुल्ला को किया। और मैं अगर देखूं और मैं बोलूं तो इन्होंने हिंदुत्व को भी छोड़ा और पाकिस्तान को भी छोड़ा। ये दोनों में से किसी को पसंद नहीं कर रहे हैं। और ये सब का कारण क्या है? पाकिस्तान ने खुद अपने देश में जो किया है, इसकी वजह से ऐसा हो रहा है। सैयद शब्बर जैदी हैं कौन ये शख्स? पाकिस्तान के बड़े अर्थशास्त्री और इनके राजस्व बोर्ड के अध्यक्ष रह चुके हैं सैयद शब्बर जैदी। और ये किस तरीके से बात करते हैं ना, मैं चाहती हूँ थोड़ा सा आप देखें इनके वीडियो को।
ख्वाहिश तो है मगर
तो फिर बराबरी करने के पैसे हैं नहीं है ना। तो ये ये जो मैंने शुरू में बात की थी, ये प्रिमाइस दिमाग से निकाल दो कि आप India से लड़ सकते हो, ये मान लो कि नहीं लड़ सकते। हाँ, अगर वो हमारे ऊपर हमला करेंगे तो हम बम चला देंगे, ये इस डिटरेंस है हमारे पास। मगर ये हम अगर कह दें कि हम उतने ही टैंक लेंगे, हम उतनी आबदोजें लेंगे, आपकी आखिरी जंग कब हुई थी?
ये बड़े ही बेबाक तरीके से बोलते हैं, एकदम ठाई की तरह कि सीधे बात भेजे में उतर जाए। इन्होंने सीधे सीधे कहा, क्या करोगे, लड़ने जाओगे भारत के साथ, देखा है खुद को। इस तरीके के लैंग्वेज जो आपने वीडियोस में देखे, ये एकदम सीधे जमीनी बात करना होता है। तो इन्होंने यहाँ पर कहा कि हमारे ही देश में जो हमारी नीतियां हैं उस नीतियों से पता चलता है। हालांकि पहले भी वो कई सारे स्टेटमेंट दे चुके हैं, ये यहाँ तक बोल चुके हैं कि क्या बात करते हो तुम, भारत की एक कंपनी टाटा की जो इकोनॉमी, टाटा की जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट हमारे पूरी इकोनॉमी के बराबर है, हमारी जीडीपी के बराबर है, क्या मुकाबला करने की बात करते हो, हम तो कहीं टिकते ही नहीं हैं, हम तो उनसे मुकाबला ही नहीं कर सकते हैं। खैर, अब इन्होंने इस बात को क्यों कहा? इन्होंने इस बात को इसलिए कहा क्योंकि Jammu में तो एकदम से बदलाव देखने को मिल रहा है कि Jammu पूरी की पूरी बीजेपी के पक्ष में चली गई। बाद बाकी नेशनल कॉन्फ्रेंस भी अपने सुर को बदल रहा है। आर्टिकल 370 के लिए इन्होंने जो बोला था कि हम जब सत्ता में आएंगे तो हम आर्टिकल 370 को फिर से लाएंगे, वो चीज अब यहाँ पर देख रहे हैं कि ये सुर बदलते हुए नजर आ रहे हैं। पीएम मोदी की ये तारीफ कर रहे हैं और तारीफ करने का मतलब हो गया कि यहाँ आने वाले समय में पाकिस्तान का गुजारा नहीं है। वैसे आपको बता दूं, सबसे बड़ी बात इन्होंने जो कहा वो सच कहा है। इसलिए सच कहा है क्योंकि अब ज्यादातर लोग जो हैं कश्मीर के भी लोग, चाहे वो किसी को भी वोट करें, लेकिन इस चीज को मानते हैं कि वहाँ शांति आई है, डेवलपमेंट आया है और लोग अब पढ़ाई लिखाई अपने बच्चों को भी आराम से करवा पा रहे हैं। तो बहुत सारी चीज उन्नति को ये देख रहे हैं। कोई नहीं चाहेगा कि आटे के लिए लाइन में लगे रहो, आटा के लिए मारामारी करो। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ चाइना के साथ तो बड़ा वाला खेल हो गया है। जो 27 सालों में नहीं हुआ था वो वाले हालात पैदा हो गए हैं। पिछले 10 दिनों से चाइना ने ना तबाही मचा कर रखी थी। एक पैकेज क्या ले आया, दुनिया में ऐसी हड़बड़ाहट मच गई और बहुत सारे ऐसे चालू किस्म के निवेशक जो बड़े-बड़े सलाह को दरकिनार करते हुए भारत से भी पैसे निकालने लगे और एशिया के और भी कई देशों से पैसे निकालने लगे और पैसे निकाल कर चाइना के मार्केट में डालने लगे। क्यों? क्योंकि विशेषज्ञों ने ये चेताया कि देखो ये जो पैसा अभी चाइना में लग रहा है ये शॉर्ट टर्म है, क्योंकि ये घोषणा आई थी और घोषणा ऐसी आई थी जिसने ये आबो हवा फैला रखा था कि चाइना एक बड़ा पैकेज तो लॉन्च कर ही रहा है, शेयर मार्केट में लगा ही रहा है। इसके बाद लगातार 2 साल तक ये इसी तरीके से पैकेज निकालता रहेगा और जब पैकेज निकालता रहेगा तो शॉर्ट टर्म पैसा लगाने वाले भी सोचने लगे, चलो यार चाहे किसी भी तरीके से हो पैसा तो आएगा ही ना, शॉर्ट टर्म ही सही, अगर पैसा डबल ट्रिपल हो जाता है तो इससे अच्छा क्या होगा। पिछले 10 दिनों में हो भी ऐसा रहा था, 33% का रिटर्न, 22% का रिटर्न। इस रिटर्न को देखकर तो हर कोई चाहेगा शॉर्ट टर्म ही सही, चलो फायदा उठा ले, बहती गंगा में हाथ धो ले। ऐसा ही हुआ जिसमें भारत से भी काफी सारा पैसा निकल गया। वैसे आपको बता दूं, कई सारे एक्सपर्ट थे जो शुरू से चेता रहे थे चाइना कुल मिलाकर इस तरीके के 5 बार कर चुका है और पांच बार में भी उसकी स्थिति नहीं सुधरी है। द गार्डियन की एक खबर देखिए, चाइनीज स्टॉक्स 27 सालों में जितना नहीं गिरे होंगे उतना ये बुरी तरीके से इस बार गिरे हैं। इतनी जल्दी ये क्षण आ जाएगा ये किसी ने नहीं सोचा था। कितना गिरा है और किस तरीके से हाहाकार मचा है उस पर भी बात करेंगे और क्यों मचा है। पर उससे पहले ये जान लीजिए, चाइना ने पांच बार इस तरीके से पैकेज दिए हैं 2015 से, लेकिन ये पैकेज उनके लिए बेकार साबित हुए हैं। जब जब वो उठाने की कोशिश कर रहे हैं तब तब उनके लिए समस्या आती जा रही है और ऐसा सिचुएशन बन गया है कि डिफ्लेशन का शिकार हो गया है खुद उनका देश। 18 लाख करोड़ डॉलर ये बुरी तरीके से चाइना के रियल इस्टेट में गायब हुआ। अब यहाँ पर इन्होंने पैसे तो उड़ेल दिए, लेकिन ये जो पैसे इन्होंने उड़ेले, घर खरीदने वाले फिर भी लोग नहीं आए। और जब घर खरीदने वाले लोग नहीं आ रहे हैं तो जो स्ट्रक्चर बनना था वो स्ट्रक्चर बना नहीं। जो इस पैकेज के लाइफ साइकिल में तीसरा पड़ाव था वो हुआ ही नहीं। अब जैसे ही चाइना का मार्केट गोल्डन वीक के बाद खुला है, 11% तक गिर चुका है। इसके बाद संभलते संभलते करीब साढ़े नौ प्रतिशत तक ये गिरा है। पूछा गया कि आखिर कारण क्या है, तो कारण ये है कि निवेशक सोच रहे थे कि पैसा और पैकेज आएगा, फिर से पैकेज आएगा, लेकिन चाइना ने नए पैकेज की घोषणा नहीं की है, इसलिए यहाँ पर ये गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं दूसरी तरफ भारत की इकोनॉमी की बात करें तो भारत की इकोनॉमी को लेकर ये साफ-साफ कहा जा रहा है कि दुनिया भर में चाहे कितना भी टेंशन रहे, भारत की इकोनॉमी यहाँ पर आगे बढ़ेगी। साथ ही साथ ये भी कहा गया गवर्नर के द्वारा कि चाहे दुनिया कुछ भी कहे, आप याद रखिए भारत की GDP growth rate financial year 2025 के लिए 7.2% की होगी। किसी तरह की कोई गिरावट यहाँ नहीं आने वाली है, भारत स्थिर रहने वाला है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।